क्या आप है प्रभास स्टारर फिल्म सलार को देखने के लिए तयार इस दिन रेलिस होगा फिल्म का ठैलर डंकी फिल्म की ट्रेलर से शारू Khan के पांस को है अमीद ऐनिमल ट्रेलर ने मचाया धमा का फिल्म का है फैंस को बेस सब्達 से इंपजार सल्मान खान की अगली फिल्म का टाइटल हुआ डिसाइट वल हाई गाइज वल्कम चु संडे स्पेशल शुरुआत करते हैं हम प्रभास की फिल्म सलार से जो की रिलीज होने जा रही है 22 दिसंबर को फिल्हाल आने वाला है इस फिल्म का ट्रेलर जिसकी रिलीजिंग डेट है एक दिसंबर शाम को साथ बचकर 19 मिनिट पर इस ट्रेलर को देखने के लिए बाकि फैंस काफी जाद एकसाइटिड है ट्रेलर से बहुत सारी चीजों का पता लगेगा डंकी का पहला सॉंग देखने के बाद फैंस को है इंतजार इसकी ट्रेलर का और उमेद ये जताई जारती है कि ये ट्रेलर आपको इस महीने के अंत तक देखने को मिल सकता है वैसे भी ये फिल्म 21 दिसंबर को वर्ल्ड वाइड रिलीज की जा रही है शारुकान तापसी पन्यू विकी कॉश्र इस फिल्म का एहम किरदार होने वाले है अब तक तो आपने अनिमल फिल्म का ट्रेलर देखी लिया होगा जो कि इतना धमदार ट्रेलर साविख हो रहा है फैंस को रंबीर कपूर का लुक उनके डायलोग्स ये फिल्म के कहानी बहुत पसंदा रही है एस इस फिल्म को देखने के लिए जनता काफीजाद एक्साइटी है और ये फिल्म एक दिसबर को रिलीस हो रही है कही न कहीं यह बी डाउट है की ये तीन गंटे किस मिनट के फिल्म देखने के लिए क्या जनता रुखेगी जब प्रेलर इतना पसंद आ रहा है तो देखते हैं क्या होता है सल्मान खान की फिल्म टाइगर 3 के बाद बगली फिल्मों को लेकर चर्चाइश शिडू हो चुकी है हाल ही में एक इंटर्व्यू में खबरों की मानित सल्मान ने डिवील कर दिया है कि करन जोहर विश्वर्दन के साथ जोनकी फिल्म होने वाले है उसका नाम होगा दबबल कमें सेक्शन में आप अपनी राय बताइए और कर दीजे चानल को सब्सक्राइब